strawhats का एक टाइम पर जो सबसे ज्यादा पावरफुल एलाय था, अब वो strawhats को बिट्रे करके गोरोसे के साथ शामिल हो सकता है।
हाँ, दिस इज ट्रू। हम उस कैरेक्टर की बात कर रहे हैं जिसकी पावर इतनी ज्यादा इमेंस थी कि उसको एक बार स्क्रीन पे दिखाने के बाद उसको कभी वापसी नहीं लाया गया और ना ही उसकी कभी दोबारा बात हुई, क्योंकि अगर वो वापसी आता तो देयर इज नो वे कि luffy उसे कभी सरपास कर पाता।
एंड यहां हम बात कर रहे हैं sogeking की। ये अभी तक का इकलौता ऐसा कैरेक्टर है जिसको पूरा फैंडम एक्सेप्ट करता है as the only immortal rival of Lord Buggy. But भला ये गोरोसे का साथ क्यों देगा? I mean what is the need?
Well, कोई भी पावर अकेले नहीं चल सकती। अगर कहीं लाइट है तो डार्कनेस का भी उसके साथ चलना जरूरी है।
एंड अगर कोई हद से ज्यादा पावरफुल है तो उसका राइवल होना भी जरूरी है, वरना ना उस लाइट का कोई मतलब है और ना उस पावर का।
इस टाइम strawhats के एलाइज बढ़ते जा रहे हैं और वो इतने ज्यादा स्ट्रांग हो रहे हैं कि वो वर्ल्ड गवर्नमेंट के इक्वल हो रहे हैं। एंड ऐसे में to give Luffy a fair fight, Sogeking Gorosei के साथ शामिल हो सकता है for the sake of true balance.
अब कल की शॉर्ट में हम बताएंगे कि ईमू के रूम में इतनी सारी स्वॉर्ड्स आखिर क्यों हैं। एंड अगर तुम्हें वो जानना है तो फिर सब्सक्राइब कर लो इस चैनल को।